हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। APS shikshakbharti2024 नया विज्ञापन जारी किया गया है। सभी पोस्ट में vacancy आई हुई है। आयु 40 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अंतिम तिथि जो है वो 15 मई रखी गई है। तो पेमेंट की अगर हम बात करें, सैलरी की बात करें, तो थंबनेल में मैंने शो कर ही दिया है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की जो सैलरी है 37,600 तक है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की 36,000 रहेगी। प्राइमरी टीचर्स की 34,500 रहने वाली है। और जो फोर्थ नंबर पर जो पोस्ट है हेड क्लर्क की, तो इसमें पेमेंट रहेगी 26,023। तो चलिए देख लेते हैं, सभी राज्यों के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। 15 मई last date रहेगी। ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, आर्मी पब्लिक स्कूल चंडी मंदिर से vacancy है। एप्लीकेशन फॉर्मेट भी जो है आप लोगों को इसी में मिल जाएगा। उसके बाद जो है ये टीचिंग स्टाफ के लिए एप्लीकेशन फॉर्म है और ये नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए है। अभी देख लेते हैं पूरा विज्ञापन। आर्मी पब्लिक स्कूल चंडी मंदिर कैंट डिस्ट्रिक्ट पंचकुला हरियाणा। तो ये vacancy जो है वो हरियाणा की है। पीजीटी में होम साइंस की vacancy है, कॉमर्स की vacancy है और इंग्लिश की vacancy है। तो इसमें जो है सब्जेक्ट में आप पोस्ट ग्रेजुएट हो, बीएड होना चाहिए मिनिमम 50% मार्क्स के साथ में, यानी पोस्ट ग्रेजुएशन में भी आपके 50% मार्क्स हों और बीएड में भी आपके होने चाहिए। बाकी जो है कंप्यूटर नॉलेज को इन्होंने डिजायरेबल में रखा है, है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं। सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कुछ भी नहीं मांगा कंप्यूटर का, केवल पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स और बीएड में। टीजीटी की vacancy है English, social science, maths, science और हिंदी की। तो नंबर ऑफ vacancy सभी में एक एक है। टीजीटी के लिए यदि आप अप्लाई करेंगे तो ग्रेजुएशन और बीएड इसमें 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। सीटेट या किसी भी राज्य का टेट नहीं मांगा गया है। प्राइमरी टीचर्स में ऑल सब्जेक्ट की vacancy है, नंबर ऑफ vacancy 5 है। ग्रेजुएशन मांगा गया है इसमें। पीआरटी के लिए यदि आप अप्लाई करेंगे तो 2 ईयर का आपके पास अगर डिप्लोमा है एलिमेंट्री एजुकेशन में, आपने बीटीसी किया है, बीएसटीसी किया है, डीएड किया है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं और बीएड वाले भी जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं प्राइमरी टीचर्स के लिए। 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। तो ये अच्छी बात है कि प्राइमरी अगर आपका सब्जेक्ट नहीं है तो आप प्राइमरी टीचर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं बीएड कैंडिडेट। उम्र यहाँ पर जो है वो 40 ईयर रखी गई है। जो फ्रेशर कैंडिडेट है, जिनके पास कोई भी अनुभव नहीं है, एक भी साल का अनुभव नहीं है, तो 40 वर्ष तक आपकी जो उम्र रखी गई है और जिनके पास जो है वो अनुभव है तो उसके आधार पर उनको छूट दी जाएगी। जो एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट हैं या एक्स सर्विस मैन है तो उनकी जो है 57 ईयर रखी गई है अधिकतम उम्र। हेड क्लर्क की एक पोस्ट है, और इसमें जो है ग्रेजुएशन मांगी गई है, ठीक है। नंबर ऑफ vacancy इसमें एक है और इसमें ex serviceman of clerk category up to the age of 55 year. तो ग्रेजुएशन अगर आपने complete किया है तो हेड क्लर्क के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आपने आर्ट्स में किया है, साइंस में किया है, कॉमर्स में किया है, ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है, बस ग्रेजुएट आपका होना जरूरी है। एक्स सर्विसमैन जो है तो उनकी उम्र यहाँ पर 55 ईयर रखी गई है, ठीक है। तो इस पोस्ट के लिए ये प्रेफरेंस देंगे एक्स सर्विसमैन को, लेकिन अगर जो है आ, कोई कैंडिडेट नहीं आ पाता है जो एक्स सर्विसमैन है, तो ऐसे में जो है ग्रेजुएट पास कैंडिडेट को ले लिया जाएगा। कैसे अप्लाई करना है तो स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जैसे कि मैं अभी आप लोगों को बता देती हूँ। ये स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट है, आर्मी पब्लिक स्कूल चंडी मंदिर। इसमें जो है यहाँ पर आप लोगों को सबसे ऊपर आपको देखना होगा, राइट साइड में सबसे ऊपर वर्क विद अस, इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे तो ये पेज आपके सामने है। एडवर्टीजमेंट के लिए आप लोगों को सबसे ऊपर डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन फॉर्म टीचिंग स्टाफ के लिए है, नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये फॉर्म आपका है। अब देख लेते हैं कि फीस वगैरह क्या लग रही है। तो यहाँ पर जो है मात्र सौ रुपये फीस है, ज़्यादा फीस नहीं है, मात्र सौ रुपये जो है फीस रखी गई है। उसके बाद जो है हाउ टू अप्लाई, कैसे अप्लाई करना है ये अभी हम देखेंगे। पे स्केल जो है, जो कि मैंने आपको बता दी, पीजीटी के टीचर्स की 37,600 है, टीजीटी के टीचर्स की 36,000 है, पीआरटी की 34,500, हेड क्लर्क की 26,023। किसी भी राज्य के कैंडिडेट यदि अप्लाई करना चाहते हैं बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। तो ये स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। एप्लीकेशन फॉर्म भी आप लोगों को जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे आप लोगों को भी बता दूंगी कहां से डाउनलोड करना है। सौ रुपये मात्र जो है वो फीस आपकी यहाँ पर लगेगी। बैंक ड्राफ्ट बनवाना है आपको army public school Chandi Mandir cantt के नाम से। और जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट हैं उनकी फोटो कॉपी आप लोगों को सेल्फ अटेस्टेड करके army public school Chandi Mandir cantt district Panchkula Haryana 134107 इस एड्रेस पर भेज देना है 15 मई 2024 से पहले। परीक्षा नहीं है, केवल इंटरव्यू के लिए आप लोगों को बुलाया जाएगा।
यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है, only shortlisted candidate will be called for interview. Telephone से बुलाएंगे आप लोगों को या ईमेल के द्वारा बुलाया जाएगा। तो आप जो है अपना फोन नंबर बिल्कुल जो यूज करते हैं वही आप फोन नंबर देंगे और आपका जो है ईमेल एड्रेस देंगे। date और टाइम का जो है आप लोगों को इंटरव्यू के लिए इसी से पता चलेगा। अभी जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करना है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे सबसे पहले, यहाँ पर आप लोगों को राइट साइड में सबसे ऊपर देखना है वर्क विद अस। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं ये पेज आपका ओपन हो जाएगा। ठीक है, जो भी लिंक आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, उस पर आप क्लिक करेंगे ये पेज आपका ओपन होगा। उसके बाद जो आप लोगों को सबसे पहले एडवर्टीजमेंट दोबारा से पढ़ना है डाउनलोड करके, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म टीचिंग स्टाफ के लिए डाउनलोड करना है यदि आप टीचिंग स्टाफ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए करना चाहते हैं तो थर्ड नंबर पर। ठीक है, इस तरीके से एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा, इसे डाउनलोड करना है, फिल करना है और दिए गए एड्रेस पर भेज देना है। एड्रेस जो है मैंने आप लोगों को अभी दिखाया था। सौ रुपये का जो है डिमांड ड्राफ्ट या बैंक ड्राफ्ट जो है वो बनेगा। आर्मी पब्लिक स्कूल चंडी मंदिर कैंट डिस्ट्रिक्ट पंचकुला हरियाणा 134107 पर भेज देना है। बस इतना ही है। और भी vacancy जैसे ही जारी होती है, ये vacancy हरियाणा की थी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.